રૂપી રેબલમાં બાયલેટરલ ટ્રેડ માટે એટલે કે દ્વિપક્ષીય વેપાર માટે આરબીઆઈ જલ્દી જ બધી બેંકોને મંજૂરી આપવાનું શરૂ કરી શકે છે. સૂત્રો પ્રમાણે અમુક રશિયન બેંકોના નામ પર નાણાં મંત્રાલય અને આરબીઆઈ વચ્ચે વિચાર વિમર્શ ચાલી રહ્યું છે. આ Exclusive સમાચાર ઉપર વધુ વિગત લઈએ, જાણકારી લઈએ. સંવાદદાતા આલોક પ્રિયદર્શી પાસેથી. આલોક જોડાયા છે. आलोक, RUPEE-RUBLE में ट्रेड जल्दी ही मंजूर मंजूरी मिल सकती है इन सब मामले को, क्या और जानकारी है इस खबर को लेकर?
बिल्कुल, देखिए, रशिया के साथ जो भारत का बायलैटरल कारोबार है उसमें एक काफ़ी अहम एक तरह से कहें ये कदम है और इसमें जो हमें सूत्रों के हिसाब से जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक रशियन जो बैंक हैं वो जो भारत के बैंकों के साथ टाई अप कर रहे हैं और जिसको आरबीआई की तरफ से अंतिम मंजूरी मिलने वाली है उनका प्रोसेस शुरू हो चुका है। हमें जानकारी मिली है कि वित्त मंत्रालय में कई सारे रशियन बैंक्स ने अप्रोच किया है और अपना एक तरह से प्रोफाइल, अपनी दावेदारी पेश किया है। उसे सारे उन सभी बैंकों को वित्त मंत्रालय की तरफ से आरबीआई को भेजा गया है। आरबीआई जो इन तमाम बैंकों के साथ, भारतीय बैंक के साथ एग्रीमेंट करेंगे और इन एग्रीमेंट्स को आरबीआई अंतिम मंजूरी देगा। और ये जो हमें जानकारी मिल रही है कि ये मंजूरी अगले हफ्ते से मिलनी शुरू हो सकती है। तो ये एक बड़ी खबर है और इससे, इसकी वजह से जो करीब रशियन बैंक है, करीब आधा दर्जन से ज़्यादा रशियन बैंक है, वो इंडिया में RUPEE-RUBLE में ट्रेड कर पाएंगे। और मैं बता दूं कि जो नाम सामने आ रहे हैं उनमें सबसे जो इंपॉर्टेंट है नोविकॉम बैंक है। नोविकॉम बैंक के साथ करीब एक लंबी लिस्ट आई है तमाम रशियन बैंक की जिनका इंडिया के बैंकों के साथ टाई अप हो रहा है, उन, उन वो रुपये अकाउंट खोल रहे हैं इन बैंकों में। और इसमें एक और सबसे इंपॉर्टेंट बैंक है वो है PSSB, Petersburg social corporation bank, जिन्होंने हाल में ही अपना येस बैंक में रुपी अकाउंट खोला है। और ये तमाम बैंक ये कोशिश कर रहे हैं कि इन भारतीय बैंकों के साथ एग्रीमेंट बनाकर आरबीआई के सामने पेश करें, आरबीआई इसको अंतिम मंजूरी दे। इसमें और भी कई सारे नाम शामिल हैं जिसमें कि बैंक ऑफ रशिया, बैंक ऑक्रेटाइट और वीईबी, वीटीबी और सोबर बैंक, कई सारे बैंक हैं जो ये तमाम लिस्ट जो वित्त मंत्रालय की तरफ से भेजी गई है आरबीआई को, और आरबीआई इन तमाम बैंकों के साथ जो एग्रीमेंट है उन पर विचार करेगा और उनको फिर मंजूरी देगा। तब ये तमाम बैंक भारत के SBI, UCO bank, Canara bank, bank of Baroda के साथ मिलकर ये RUPEE-RUBLE में सीधे तौर पर कारोबार कर पाएंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट खबर है खासतौर से एक्सपोर्टर और इंपोर्ट का धंधा करने वालों के लिए और भारत और रशिया के जो बायलैटरल ट्रेड्स है उसको लेकर।